क्वेश्चन gate 2021 में पुट हुआ है। hamming code का क्वेश्चन है ये तो मेरी सजेशन है, पहले आप मेरा hamming code का वीडियो देखो, वीडियो नंबर एक वन टेन, उसमें मैंने सारा कुछ अच्छे से hamming code के बारे में समझा रखा है आपको। तो उस वीडियो के बाद अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो थोड़ा सा मीनिंगफुल लगेगा, नहीं तो आपको समझ में आएगा नहीं, थोड़ी सी आपको मुश्किल आ सकती है समझने में, क्योंकि मैं यहाँ पे बेसिक्स को स्क्रैच नहीं करूंगा। अगर मैं बेसिक्स को स्क्रैच करता रह जाऊंगा तो ये वीडियो लगभग एक घंटे की बन जाएगी, तो मैं वो सब दोबारा रिपीट नहीं करता, आप प्लीज मेरे उस वीडियो में चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे स्पीड से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दूंगा। देखो भाई, इसमें क्या कह रहे हैं, assuming that 12 bit Hamming code word consisting of 8 bit data and 4 check bits. आपको याद आ रहा होगा चेक बिट का मतलब वही पैरिटी बिट या रिडंडेंट बिट is this. तो ये फॉर्मेट आपको गिवन है, तो मतलब आपको यहीं से समझ में आ जाना चाहिए numbering is from right to left, है ना। आपको याद आ रहा होगा बाय डिफॉल्ट मैंने हैमिंग hamming code का जो वीडियो बनाया था उसमें भी मैंने राइट टू लेफ्ट ही आपको नंबरिंग करवाई थी ताकि आपको समझने में आसानी हो, और gate के क्वेश्चन में भी देखो इसी स्टाइल से नंबरिंग आई है। बट वही बात है, कुछ कुछ जगह पे आपको लेफ्ट टू राइट भी नंबरिंग मिल सकती है, जैसे टेननबॉम की बुक है उसमें लेफ्ट टू राइट नंबरिंग आपको बता रखी है, बट आर्किटेक्चर की बुक्स या डिजिटल की बुक्स देखेंगे तो उसमें राइट टू लेफ्ट नंबरिंग है। तो फिलहाल इन्होंने राइट टू लेफ्ट नंबरिंग ही दे रखी है। और मैंने आपको ये भी इस वीडियो में समझाया था अच्छे से, hamming code वाले वीडियो में मैंने समझाया था आपको कि टाई कभी नहीं होगा, मतलब कंफ्यूजन कभी नहीं आएगी। या तो प्रॉपरली फॉर्मेट दे देंगे आपको, या अगर फॉर्मेट नहीं देंगे तो इनडायरेक्टली कुछ ना कुछ बोलेंगे कि numbering is from left to right या right to left and so on, या ऑप्शंस फिर आपके मैच नहीं करेंगे, तो किसी ना किसी तरीके से आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमें नंबरिंग कैसे करनी है, ठीक है। ओके, नंबरिंग ही बस मेन चीज है इस क्वेश्चन में, आपको फिर उस दिक्कत नहीं आनी चाहिए समझने में। ओके, तो चलो भाई, नंबरिंग अब हमें गिवन है तो हमारी अब लगभग टेंशन खत्म है। अब हम अपना सीधा स्टार्ट करते हैं। तो देखो डेटा बिट्स हमें ये गिवन है और चेक बिट्स हमें ये गिवन है, और आपसे पूछ रहे हैं value of X and Y. तो एक बिट आपको D5 data bits में मिसिंग कर दी है और चेक बिट्स में C8 missing कर दी है। एक्चुअली hamming code का काम होता था एरर को करेक्ट करना, है ना, बट इन्होंने कुछ अलग ही टाइप से क्वेश्चन बना दिया, बट ठीक है क्वेश्चन है तो हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अच्छा जी, तो वही सब मेथड हम लोग लगाएंगे यहाँ पे। तो पहले तो मैं इसको अपने स्टाइल से लिख लेता हूँ जो मैंने आपको वीडियो में समझाया था, ताकि हमें काम करने में थोड़ी सी आसानी होए। ये हमारा स्टाइल नहीं है भाई, यहाँ पे हम लोग तो सीधे सीधे नंबरिंग करते थे, बट इन्होंने अलग से नंबरिंग कर रखी है, D eight, D seven, D six, D five, फिर यहाँ पे सी एट दे रखा है एंड सो ऑन। हम जैसे स्टाइल से नंबरिंग करते थे हम वैसे फटाफट से लिख लेते हैं। देखो भाई हम कैसे करते थे, C one, C two, D three, है ना, C four, D five, D six, D seven, D eight, D nine, D ten, D eleven और डी ट्वेल्व, है ना। डी एट नहीं आता था, सॉरी सी एट आता था, या पी बोलते थे ना हम लोग, तो पी एट इसको भी अच्छे से बोल देते हैं, पी फोर, पी टू और पी वन। तो ये जाना पहचाना फॉर्मेट आपको लगेगा तो आप जल्दी जल्दी काम को कर सकेंगे, नहीं तो वही बात है फिर दिक्कत आनी शुरू हो जाएगी आपको, है ना। तो इसलिए हमने सीधा सीधा अपने हिसाब से लिख लिया इसको। अच्छा जी, अब वैल्यू फटाफट से भर लेते हैं। तो डी ट्वेल्व में हम लोग क्या भरेंगे भाई, वन, डी इलेवन में क्या भरेंगे वन, डी टेन में जीरो। जरा सी भी दिक्कत आ रही है सब मैं कैसे कर रहा हूं तो प्लीज मेरा आप पहले वीडियो देख लो hamming codes वाला, वहां पे मैंने सारा सारा कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। हाँ जी, तो डी फाइव क्या है भाई, एक्स। अब पी एट कह रहा है भाई, पी एट मतलब C eight, that is Y.
अच्छा जी, फिर डी सेवन, तो डी सेवन क्या होएगा भाई, zero. D three sorry D six क्या होगा भाई, one. Then D five will be zero, then P four मतलब C four that is zero, D three, D three मतलब वन, देन पी टू मतलब C two will be one and then P one that is zero. चलो यहाँ तक हमारा लगभग काम खत्म हो गया है। बस अब हम अपना जो मेथड किया करते थे वो मेथड चलाएंगे। हाँ जी, तो डी ट्वेल्व क्या होगा भाई, D twelve will be P eight plus P four. D eleven क्या होगा भाई, P eight plus P two plus P one. Then D ten will be equal to P eight plus P two. Then D nine will be equal to P eight plus P one, D seven P four plus P two plus P one, D six P four plus P two, D five P four plus P one, D three P two plus P one. ठीक है, चलो अब यहां से देख करके फिर हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे, मतलब पी एट की वैल्यू निकालेंगे तो P eight will be equal to what dash, then we will fill D twelve, D twelve, then D eleven, D ten, D nine. ठीक है, पी फोर, पी फोर बोलो भाई कहां कहां आ रहा है P four, P four will be D twelve, उसके बाद पी फोर आएगा डी सेवन में, then P four will be in D six, then P four will be in D five. अच्छा जी, पी टू, पी टू बोलो भाई, पी टू कहां कहां आ रहा है, पी टू आएगा डी इलेवन में, देन डी टेन में, उसके बाद फिर डी सेवन में, then D six and then D three. ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद पी वन बोलो भाई, पी वन कहाँ कहाँ आ रहा है, सारे ऑड नंबर में आ जाएगा। ऑड नंबर क्या क्या है भाई, eleven, then nine, then seven, five, three. ठीक है, चेक कर लो, देखो eleven, nine, seven, five, three. ठीक है, चलो अब यहां से हम लोग वैल्यूज भरेंगे भाई। डी ट्वेल्व बोलो भाई, डी ट्वेल्व क्या है, वन है। डी इलेवन क्या है भाई, वन है। डी टेन क्या है भाई, जीरो है। और डी नाइन क्या है भाई, एक्स है। और पी एट आपको क्या गिवन है भाई, वाई है। ठीक है, तो अभी फिलहाल मैं किसी की वैल्यू डिसाइड नहीं कर सकता, तो मैं यहाँ पे अभी कुछ नहीं कर सकता, आगे बढ़ता हूं मैं। ठीक है, और वैल्यू आपको ये सब देखो गिवन नहीं है, मैं आपको बार बार बता चुका हूं, हमें क्या मान के चलनी होती है भाई, इवन पैरिटी। ठीक है, ऑड पैरिटी नहीं माननी होती, बाय डिफॉल्ट इवन पैरिटी के हिसाब से हमें चलना होता है। अच्छा जी, अब पी फोर में आओ, डी ट्वेल्व बोलो भाई, डी ट्वेल्व वन है डी सेवन क्या है भाई? ज़ीरो है डी सिक्स वन है डी फाइव ज़ीरो है और पी फोर पी फोर हमें गिवन है दैट इज़ ज़ीरो तो ठीक है भाई, इससे तो हमें कुछ खास समझ में आएगा नहीं। आगे बढ़ते हैं हम लोग डी इलेवन और रादर ये बात भी हम समझ सकते थे कि वन वन आया मतलब इवन है इवन पैरिटी है यहाँ पे, क्योंकि हमने यहाँ पे ज़ीरो भरा हुआ ना, देखो पी फोर हमें गिवन है ज़ीरो और यहाँ से भी ज़ीरो ही आनी चाहिए थी और हमने यहाँ ज़ीरो ही भरी हुई है। दैट मीन्स व्हाट कोई एरर तो इन्होंने बोला नहीं कि कहीं ना कोई कोई एरर है, ऐसा तो इन्होंने कुछ बताया ही नहीं है। हम यहाँ से भी गेस कर सकते थे कि पैरिटी इज़ इवन ठीक है? अच्छा चलो आगे बढ़ो। अब आओ भाई डी इलेवन डी इलेवन क्या है भाई? वन डी टेन क्या है भाई? ज़ीरो डी सेवन क्या है भाई? Zero D six one D three one ठीक है? अच्छा जी, अब पी टू क्या होनी चाहिए थी? पी टू वन ठीक है? यहाँ से भी अब हमें कुछ खास समझ तो नहीं आया। नेक्स्ट में देखते हैं भाई D eleven one D nine X D seven zero D five D five is zero D three is one ठीक है? और पी वन हमें क्या गिवन है? ज़ीरो हाँ यहाँ से अब मैं पकड़ दूँगा बात। क्या पकड़ दूँगा? मैंने क्या बताया भाई आपको? इवन पैरिटी है। इवन पैरिटी है दैट मीन्स व्हाट ये देखो भाई number of ones must be even तो x must be what I think आप गेस कर पा रहे होगे इट मस्ट बी ज़ीरो ठीक है? X क्यों ज़ीरो होना चाहिए? क्योंकि हमने देखो इवन पैरिटी मानी हुई है और यहाँ पे P1 की वैल्यू आपको ज़ीरो ऑलरेडी गिवन है, ये देखो C1 it was zero तो पक्की बात है यहाँ पे x की वैल्यू हमें क्या भरनी पड़ेगी भाई? ज़ीरो। मैं वन नहीं भर सकता क्योंकि अगर मैं जैसे ही वन भरूँगा तो पैरिटी ऑड आ जाएगी तो P1 must be one but P1 is zero जो हमें गिवन है तो इसलिए हमें x की वैल्यू क्या माननी पड़ेगी? ज़ीरो। तो हमें समझ में आएगा कि x की वैल्यू क्या है भाई? ज़ीरो है। तो मैं यहाँ पे बस x की वैल्यू क्या भर लूँगा? ज़ीरो। और ये ज़ीरो भरते ही हमें पैरिटी बिट समझ में आ जाएगी। पैरिटी बिट क्या होनी चाहिए भाई? ज़ीरो। तो फाइनली हम क्या कहेंगे? X must be zero and y must be zero. This was one of the option. ठीक, आई थिंक क्लियर हो गया होगा। सिंपल क्वेश्चन था, ज्यादा टफ नहीं था। बस मेन बात ये है आपको बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। बेसिक्स क्लियर होंगे तो आप कोई भी कैसा भी क्वेश्चन आज आप अटेम्प्ट कर सकते थे। वैसे मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ, ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्विस्टेड है भाई, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन मैं इसको नहीं कह सकता hamming codes पे, क्योंकि hamming codes का जो मेन काम है इन्होंने वो काम ही चेंज कर दिया। इन्होंने तो बिल्कुल ही अलग टाइप से क्वेश्चन बना के दे दिया। hamming code का मेन काम क्या है? एरर करेक्शन का। तो यहाँ पे वो सब तो इन्होंने करा ही नहीं है, इन्होंने बस अपने आप से कुछ वैल्यूज बना के दे दी है। आई थिंक आप समझ रहे होंगे। क्वेश्चन सिंपल है अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो, ठीक है। Okay, thank you.